जय गुरुदेव, दैवी संस्कूरुती, रुशी संस्कूरुती, सत्योगी संस्कूरुती लाव आमाटे आवो, ए गुरुदेवना दिव्य प्रवचनमा द्रस्ति करिये, ते पहला, सवने सद्वूती मडे, सवनु कल्यान थाए, सवुज्वल भविशे नमार ते विद्धि विभाव नाथी, एक गायत्री महामंत्रा, ओम्भूर्भुवाहश्वाह, तत्सवितुर्वारेण, भर्गोदेवश्य दिमाहि, धियोयोनाह प्रचोदयात आजे पुज्ये गुरुदेवनु प्रवच्चन, द्यान योगनु व्यवहारिक स्वरुप एना उप्वर छे, आओ गायत्री मंत्रा, मारी साथे साथे ओम्भूर्भुवाहश्वाह, तत्सवितुर्वारेण, भर्गोदेवश्य दिमाहि, धियोयोनाह प्रचोदयात सादना, शुहरण जन्ती वर्षमा उतमने गायत्री उपासणानी साथे साथे, विशेश रुप्ति जे शिक्षन आपवाही छूचू, ए ध्याननुचे सिक्षन, ए सिक्षन ध्याननुचे उपासना बे प्रकार नीज़, ना मने रुपनी उपासना, ना मने रुप अगर उपासना थे शक्ती नथी, आबे विश्व मानने उपासनाज, तमे कोई पन धर्म मा जुओ, मानस नाम जरूर लेज, मुसलमान तेम ना पीर नू के अल्लाह नू नाम लेज, खिस्त्री, खिस्त्री पादरियोंने, तमे मारा जपता जोया आशे, आरी समाजी पन प्रकासना ध्यान करता आशे, ना द्योग वाडा कान मा आउता आवाजना ध्यान करता आशे, दरेकने कोई प्रकारे ध्यान करूं पड़े छे, ध्यान कर्या वगर प्रगती थाई शक्ती नथी, अतला मादे में कयों छे के जपनी साथे साथे ध्यान पन करो। स्थूड ध्यान मूरती पुजाना माध्यम थी थायी छे, केंके मनुष्यनों मानसीक विकास एकलो नथी थयो, के मूरती के चितर वगर ध्यान करी सके। परन्तु जारे जब औने ध्याननों महावरों बराबर एकाग्रतासी थाये छे तो पचेने मूर्ती के चित्रनी खास जरूर रहती नथी पचें आपने आपनी अंदर रहेला परमात्माना अंस नों शाक्षात कार करी सकीये छे अने येनु ध्यान धरी शकीये छे द्याननों अर्थ सुम छे द्याननों मतलब है कि आपने आपना जीवन ना आपना जीवन ना बे पक्स छे एक पक्स बाहारनों छे आपने बाहारनी वस्तों ने जोई शक्किये छे परंतु बाहारनी वस्तों बाहारनी वस्तों ने जेम अंधरनी वस्तों आपने जोई शक्ता तोशुन आपनी अंदर कसुझ नथी, बेटा, सलमा जेक कई छे, ते आपनी अंदर जिछे, बार कसुझ नथी, बार देखा धी, वस्तू, भग्त देखावु पूर्ती छे, खरी चीज, असली चीज अंदर छे, खरी जिन्दकी कोने कहे छे, ते बाहार नथी, परन्तु आप प्या कमाई शक्किये छिए सन्मान मेडवी शक्किये छिए आंत्रिक वस्तुच एने आपने जोईश्यक्ता नथी परन्तु एना द्वाराज आपने कमाई शक्किये छिए आपने अंदरनी वस्तुओ जोईश्यक्ता नथी और आपने कईये छिए के हे भगवान आपे अमारी शीब मस्करी करीब के बाहरनी वस्तुओनी जानकारी आपी परंतु अंदर नीना आपी संपती विभूतियो देवत्तो अने महांता आपनने देखाता नथी आपनने आपनु भविश्य देखातो नथी आत्मा देखातो नथी परमात्मा देखाता नथी आपनी अंदर रहेला आत्माने परमात्मा एक जी छे पोतानु विख्षित स्वरूपज भगवान छे आपणु विख्षित रूप शिवोहं सतिधानन्दोहं तत्व मसी पयात्मा ब्रहम प्रज्यानन्द ब्रहम छे वेदांतना आबधा महावात्यों छे ए जणावे छे क्या आपणु तप्ठी विख्षित विख्षित स्वरूपज भगवान छे हीरोशूं छे हीरा हने कोलसा में कोई खास फरक न थी एवीज रिते आत्मा अने परमात्मा एक जी छे आत्मा थोडो सीमित छे परमात्मा आसिम छे आत्मा अनु अने परमात्मा विभू छे आत्मा माया मा फसाये लो छे परमात्मा माया थी मुक्त छे आपने आपनी जातने दोस दूर्गोणों थी मुक्त करी लईये तो परमात्माने मेडवी सक्किये छी एतले आपने प्रकास नू ध्यान करिये छी अंतर आत्मानु ध्यान करिये छिए अध्यात्मनी भासामा प्रकास नो अर्थ ग्ण्यान छे ए प्रकास माटे आपने भगवानने प्रास्ना करिये छिए ओम कमशो मा जो पिर गमय ए भगवान अमोने अग्ण्यान रुपी अंतकार माती ग्ण्यान रुपी प्रकास तर फ्लै जाओ अध्यात्म मा प्रकास सब्द ज्यापन वपरायो छे ते ग्ण्यान ना अर्थमा जवपरायो छे प्रकास नु ज्यान तमारे मस्तिष्क मा बिजू अंतरात्मा मा एटले के रदैमा अने त्रिजू नाभीना स्थान मा करवानूँचे मनुष्यना त्रण सरीर छे, त्रणाई शरीर ना त्रण केंद्रोच आ त्रणाई शरीर नी अंदर प्रकास चमको जुए प्रकास आपना त्रणे शरीर मा प्रवेश हो जुए एनो अर्थ एछे कि प्रकास जारे आपनी नसोमा नाडियोमा अने शरीर मा आवे तो नाभी मा थाईने आवो जुए नाभी मा थी थाईने एकला माटे कि माता आने बालेकनू सबंद शुत्र नाभी साथे जोड़ाये लूँ है चे एकला माटे स्थूड शरीर नुकेंद्र नाभी नेज गणवा मावे चे जे रिते माताना सरीर माथी बाड़कने नाभी द्वारा पोशन मडे चे एविज रिते भगवाननी शक्ती प्रकास आपना सरीर मा नाभी मा था करम योग जा ज़िन शरीर ने अंदर प्रवे से डीचे ए प्रकास जारे तमारा सरीर मा आव से तो तमारा आठा लोई मास बद्दूज चमकी उत से चमकवांनों मारो मतलब तमारी अंदर कर्म प्रत्य निश्ठा स्पूर्थी शाहशिक्ता स्थ्रंप्रत्य प्रेम तधा क कर्मों प्रतिय लगन और कर्तव्य परायन थाल्य है। भगवान नो प्रकास जारेपण सरिर्मा आऊशे तो कर्म योगना रुकमा आऊशे अने मानस कर्तव्य निष्ठ थतो जुवा मर्शे एना माटे वर्क इस वर्शिप आऊशे पुजा कर्म, स्रेष्ठ कर्म, आदर्स कर्म, लोकूप्योगी कर्म, मर्यादानू पालन ए बदा कर्म योगनी अंदर जावी जाएचे जे प्रकास नू द्यान धरेचे, एने आरसु अने कमजोर ना बनूँजुए, चोर अने कामचोर बनने मारे द्रश्टी ये सरखाचे चोर करता है कामचोर मोटो पापीचे, कामचोर ने मोटामा मोटी गाहर चे, कामचोर सवथी खराबमा खराब व्यक्तीचे गुरुजी अमने पेंसन मडे चे और आमें शांतीनू अने मोज मजा नू जीवन जीविये चे, पनू तने मोज मजा नहीं करवा दूँग, जया सुधी सरेर मा प्राण छे, त्या सुधी करम करगू पड़ से, परमार्थ माटे सरेर नो अने समयनों सदूप्योग करूँ तमारा ग्ण्यान नो लाब से जिस आपना माटे समाज माटे देश माटे धर्म माटे बजा माटे करतव यहनू बंदन से यहनू आपने सव पालन करीशू जो आरिते तमें स्फूर्त थी और निये मित्रिते कारेरत रहसो तो उस समझीश के तमें साचा कर्म योगी चे तमें द्यान में सार्थक करियोंचे एम हुमानीचे प्रकास नू बिजू द्यान तमने कहूंचे के तमें तमारा मस्तिस्कमा प्रकास नू ध्यान करो तमारा मस्तिस्कमा मनमा ज्यारे प्रकास आऊ से त्यारे ज्यान योगी बनू उपर से कर्म योगी शरीर थी और ज्यान योग प्रेट निश्यादाट्मक नाइं नकरात्मक नाइं विधयात्मक विचार आववा जुए अत्यारे तमारा मगज मा विचारों नी भीड़ छे एक कोई काम नी नखी केटला बदा विचार केटली बदी कल्पनाव आवे जुए एनू जो विश्लेशन करिये तो तेमा गुसो कामवासना लोग, मो, स्वार्थ जेवा नकामा विचारों बरेला जुए अमर्षे लोट्रीनी टिकेट खरिदी एना इनाम माची सुशू करीशू एवा तुछ विचारों बर्याजी अने एनाची तमारी शक्ती निरर्थक नकामी वही जायेजी आ बदी नकामी कल्पना ओ लोट्ट तमें आज विद्वान हो तुमें आज विद्वान हो तुमें एक विशेष्ता है जे कि में मारी चिंतन नी धाराने सीमा बद्ध औन दिशाबद बनावी राखी चे उनकामी वातों माटे क्यारे चिंतन करतों नथी मारू चिन्तन जरूरी वात माटे दिशाबद्ध वात माटे आदर्श माटे जो होई जे सक्या छे एनुज हुँ चिन्तन करूँछ मारू मगज एवा तानावानामा गुथायलू होई कि जे वास्तविक छे अने विवहारिक होय एनों चिंतन आने विचार करेची जे वास्तविक छे और विवहारिक छे अनावश्यक छे एवाब बदाए विचारों ने हुँ बाहर्ती जी विढाय करूँची मगज मां क्या रे घुश्वा देतो नथी आउवा देतो नथी एमने कऊचु कि मारा मगज मां तमने प्रवेश्ट नहीं मली सके तमने बाहरेज साराचो ज्यानियोग ए वस्तोंनु नाम चे कि जे आपना चिंतन मां जे अनिचिय तत्व भड़े चे एमने आपने हिम्मत थी रोकिये अनि जे वस्तोंनी जरूर छे जे चिंतन नी आपने जरूर छे जे सद्विचारोंनी आपने जरूर छे ए जे चिंतन ने आपनी अंदर स्थीर करिये तो आपनु मगज गिन्यान नो भंडार बनी सके जे विद्यानी द्रश्टिये गिन्यानी द्रश्टिये समझण अपने अंदरशिस फूर्ता जशे, ग्णानी गंगा आपना मगज मा थी वैए से, जेविरते संकर भगवान नेत्र कैवा मा आउतु होतु, ए आपनों त्रिजु नेत्र, विवेक नुनेत्र, देर्ग द्रश्टि नेत्र एवी रिते खुली सके चे जे मुँ भगवान संकर नुँ खुली होतो आ ग्ण्यान योगनी साधना चे ग्ण्यानने विचारोंने सम्तोलने सुव्यवस्थित करवा माटे प्रकास चमको जुई जो तम नाव ग्ण्यान आवे तो हुँ समझी स के तमे साचा ध्यानने स अने व्यवहारिक स्वरुकमा तेनों तमे अमल करें जो तमे ध्याननों व्यवहारिक स्वरुकम न सम्झी से क्या अने मात्र कल्पना लोकमाज उड़ता रहा तो तमे स्वपनों जोता रहे शो अध्यात्म स्वपन नहीं अध्यात्म व्यवहारिकता चे ए आपना जीवन सा आथे सबंद राखेज़ा अध्यात्म श्वप्ना मा नहीं अध्यात्म आपना व्यक्तित्व मा प्रगर्ठवूँ जुए तरीजा प्रकार नू ध्यान ए अंतह करण नो प्रकास। एक प्रकास एक ले आस्था निष्था विश्वास और करूना नो प्रकास। जे आखा समाज मा प्रेम ना रूपे प्रकासित थाएचि、 आपने प्रेम ना स्वरूपे भक्ति योग करिएचिए भक्ति योग एतले प्रेम व्यायां साड्या मा कसरत करिने सरेरने मजभूत बनावियेचिए ए तंदूरस्त शरीर न उप्योग सामान उचेकवा कपड़ा धोवा आवा कामुमा कामुकरवा मावेचे एवी जिरीते आपने भगवाने मी भक्ति द्वारा अध्यात्म सक्ति आत्मबड प्राप्त करी सक्कियेची ए भक्ति रुपी प्रेमने समाजमा वहेचो जोई आपने आपने शरीर ने चाहाईये छी तेथी तेने अस्तव यस्त थवाध्यता न थी औने तंदूरस्त बनावी राखिये छी जेती आपने लांबू आयू से भोगवी सकी जेती आपने लांबू आयू से भोगवी सकी आपनों शरीर प्रत्येनों प्रेम छे आपने गांडानी जेम आपना मगजने खराब कर्मू जोईये नहीं आपने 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 आत्माने प्रेन करिए जीवात्मानी तो आपने केकली बदी उप्यक्सा करीछे केक कण्सेश्या आपने पूछेश्य के वै मारू सूत थोань पूछ्ता पूछ्ता है जीवात्मानों सरील व्राद थही जायेशे जो आपने ये जीवात्माने साचो प्रेम करियो होत येना आनुससर्ण माराया होत तो ये जिवात्मा एकलो प्रचंद अने प्रखर थाई गयो होत के शाक्षात भगवान नारूपुमा काम आवत पन आपणे जिवात्मा मरी गयो कारण के आपणे तेने साचो प्रेम करता नथी आपने कोईने साचो प्रेम करता नथी पत्नीने साचो प्रेम करिये छिए ना पत्नी माते आपने जडो जिवा छिए लोई तरसी जडो जेने चोटी जाये छे एनू लोई पी जाये छे आपने स्त्रीने रोगोनू घर बनावी दितु श्त्री पासे जे कई हतु तेना माता प गुलाब जेऊं सुन्दर सरीर लईने आवी हती एने वास्तनानी आग मां आपने बाड़ी नाखियों एने शक्ती बाड़को पेदा करवा मांज वेड़ फी नाखियों ए श्त्री अनेक बिमारियों थी पिल्डाती डोक्तर ने तेहां जे धक्का खाये छे लागे छे के हारी गई से गुरु जी ने पोता नी बिमारी दूर करवानू कहे से जो तमें तम्हे तम्हें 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 ने बनावी होत। तम्हारा बार कोंनी सेवा करूं हो different our Kollegen अम्हें तो सेवा करूं करीछे नहीं तम्हें सेवा करवानी साची रित जानता हाज है साचों प्रयान कोणे कहवाई ए तम्हें जानता है न्हीं तम्हेंत हो एकजबात करो गयुठ के बार को मांठे पैस्या भेगा करिये ची तो तमें बारकोन वविश्य बगाड़ो छो, तेव पईसानी साथे साथे एमनी जिंदगी ने पड़ बगाड़ से, एले जो, एमने साचा रदैनो प्रेम आपो, उँँ भापो भक्ति योगनो अर्थ छे, करुणा, प्रेम, दया, सेवा, गंट बगारवो, फूल चोखा, अ बदू सेवा न थी, भगवान नी बार्ष रुपे सेवा करवी, एन नवधा भक्ति केवाए, आपने तो भगवान ने पर छेतरिये छी, और आपने जातने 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 पर आपने आपनी जातने एकज लक्षे परकेंद्रित करी लिजी होतु तो बंदूक निजयम लक्षे सिध्ध करवा मां सफड़ थात। निजयम लक्षे सिध्ध करवा मां सफड़ थात। एकज आपने आपने शक्ती ने गमेत्यां वेड़फ़ी न जुए। एकाग्रताना अभावे तमारू मन विद्यामा लाजतू नथी के तमें तंदुरस्ती जाडवामा पर द्यान नथी आपता हमेशा आपनू मन भटकतू रहेच आपना मननी स्थिती आजे अस्त व्यस्त होयेच त्याने सयमित बनावो मननी स्थिने भगवानना माध्यम थी जपना माध्यम थी अने द्यानना माध्यम थी एकाग्र करी शकाए कोई पन काम करिये तो लगन अने एकाग्रता थी करूँ जुई इना माटे सकत मैनत अने अभ्यास नी टेव पाडवी जुई भगवान नु के आपनु कोई पण कारे हो तेने एकाग्रता आने लगन खी कर्वोजूऑ जुह एकाग्रता ए अध्यात्मनों गुण छे जारे तमे रमोचो तो एटली तन्माहिता राखो छो एटली तन्माहितासी रमोचू के तमारू ध्यान बिजे हो मुझे न जुए कोई पड़ काम करो तो इतला ध्यान की करो के तमारू ध्यान बिजे क्या है जाहे ज नही आवी तन्मायताची करवा मावेलू काम सफ़डताना उच्च सिखरे पोँचाली देच तन्मायताँ आपणाजी जीवननों एक वास्तविक येएमु श्वरुक हो मुझे जेवु वैज्ञानीक मा होएचे वैज्ञानीक औने शामान्य Bitcoin मा कोई फर्क नथी कोई विशस फर्क नथी ओतो बनने शर्खाज होएचे वाईग्ण्यानिक एमने केवाम आवेछे के जे पोताना रिशर्च कारेमा एटली एकागरताने लगण ठी डुबी जायेचे के जेवीरिते सागरमा मोती सोद्वा माटे मर्जिवा डुपकी मारेचे आतली एकागरता थे जिसोद थाई सकेचे मन आई तैं बटतु होए तो कोई रिशेर्च करी शक्तू नथी तमारे मात्र भजन माझे एका ग्रता नाथी लावानी पण धरेक काम मा एका ग्रता लावानी जरूर से एका ग्रता नूँ अभ्यास नौवा थी आपने एक फरियाद हमेशा एह होईच के मारू मन माड़ा मा नथी लागतू तमे तमारा मनने काबु मा राखता सिखो कोई पन काम करिये तो एमा एकली जी तनमाइता राखो भजन करो तो योगी जेकली तनमाइता सी करो जो तमे प्रकास नू ध्यान साची रित करवानू सिखी लिदू हसे तो उतमने विश्वास आप पूछू के तमे बद्धूज मेर विशक्सो जे एक साचा अध्यात्मवादीन मरूजू जूए ओम शांती ओम शांती ओम शांती ओम शांती तमे जी गुरुदयूनी सिम कुरुपा थी रुषीचनतन ना माध्यम थी रुषीचनतन चैनलना माध्यम थी आप सवनी पासे पोचाड़ आविव्युज आप प्रवच्चन ने अनसांबलियू अनसांबलियू नई करता एने पोता नाष्व जोणोंमा गुरूप सर्कल मा फोर्वड करी दैवी संस्कुरूती, रुशी संस्कुरूती सत्यूगी संस्कुरूती लावा मा सहभागी बंसो एज़ पेक्सासल आप सवना उज्वल बविशे माते निमनु कामना करतू अखेल विश्व गायत्री परिवार साखा सर्गास्तन, जेदपूर, रुशी चिंतन, आप सवने हर्दिक सुभकामनाव